ज्यादा गर्मी लू की वजह से पशुओं ने खाना पीना छोड़ दिया है, अब क्या करें, संपूर्ण इलाज बताऊंगा। यदि आपके पशु ने जो बहुत ज़्यादा टेम्परेचर यदि जो बाहर का बढ़ा हुआ है जिसकी वजह से पशु ने खाना पीना छोड़ दिया है, तो उस स्थिति में आप बिना इंजेक्शन से भी आप अपने पशु को आसानी से ठीक कर सकते हैं। जितने जो डेयरी फार्मर हैं या पशुपालक हैं, उन पशु में यदि इस तरह की दिक्कत है, बहुत ज़्यादा गर्मी यदि पशु को लग गई है या ज़्यादा लू की चपेट में आ गए हैं या पशु का जो टेम्परेचर है वो बढ़ चुका है जिसकी वजह से पशु ने खाना पीना छोड़ दिया है, पशु की स्थिति खराब हो चुकी है, मुंह फाड़ करके सांस ले रहे हैं, मुंह से पानी आ रहा है, यानी जो गर्मी के जो सिम्टम्स होते हैं हीट स्ट्रेस स्ट्रोक के, उसको आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। वैसे मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है, यदि आपके पशु में बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर हो जाता है तो उस स्थिति में कौन से इंजेक्शन लगाने चाहिए यदि क्रिटिकल स्टेज हो जाए, और वैसे यदि आप अपने पशु क्या देना चाहिए वह भी आप जा करके देख सकते हैं। वीडियो पूरी डिटेल से बताऊंगा, वीडियो जरूर लंबी होगी लेकिन स्किप करके मैं देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर अभी नए आए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला बटन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। देखो, इतनी तेज़ गर्मी है जिसकी वजह से पशु ने खाना पीना छोड़ दिया है। पशु की जब फील्ड में जाते हैं तो देखा ही नहीं जाता। जो ज़्यादा दूध देने वाली जो गायें हैं, जो विदेशी नस्ल की गायें हैं, उनकी तो हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। तो उसके बचाव के लिए मैंने जो आपको एक वीडियो बनाया है कि आप अपने पशु को इस तरह की स्थिति से यदि हो रहा है तो बचाव के लिए आप अपने पशु को पानी के साथ क्या दो चीज़ मिला करके पशु को देना चाहिए जिससे कि आपका पशु जल्दी कंट्रोल हो जाए, तो वह भी आप अपने पशु को दे सकते हैं। एक और कहना चाहता हूँ कि वापस रिपीट भी करना चाहता हूँ कि आप अपने पशुओं को जितना हो सकता है दिन में ज़्यादा बार पानी पिलाएं। टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए सबसे मेन रोल इसका पानी का ही होता है, पानी का होता है। यदि वैसे यदि मैं बता रहा हूँ, यदि आपके पास नज़दीक तालाब हैं या कुछ इस तरह के जोड़ हैं जिसके अंदर पानी भरा रहता है तो आप भैंसों को वहाँ पर छोड़ सकते हैं। भैंस का तो टेम्परेचर नॉर्मल हो सकता है, लेकिन गायों को टेम्परेचर को नॉर्मल के लिए आपको बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी होगी, जो मैंने आपको वीडियो में बताई है उसके अनुसार देख सकते हैं। लेकिन आज मैं बता रहा हूँ कि यदि आपके पशु ने खाना पीना छोड़ दिया है, कंट्रोल ही नहीं हो रहा है बिल्कुल भी, तो उस तरह की स्थिति में आप अपने पशुओं को एक तो जो मैं बता रहा हूँ उस लिक्विड का उपयोग पशुओं में ज़रूर करवाना है, जो कि सबसे ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट देता है, वह है डोजली फोर्ट, जो कि केरस का आता है डोजली फोर्ट। आप इसका उपयोग करें। ये क्या करती है कि पशुओं की भूख बढ़ाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, साथ साथ में पशुओं के स्ट्रेस को कंट्रोल करती है। यानी जो ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, ज़्यादा गर्मी की वजह से यदि पशु ने खाना पीना छोड़ दिया है, यदि मैंने किसी वीडियो में अदर में भी यदि कोई दवाई इसका डोजली फोर्ट को नहीं बताया तो भी आप उपयोग कर सकते हैं। यदि आपके पशु को गर्मी लग गई, लू की चपेट में आ गया, पशु हाँफ रहा है, मुंह फाड़ करके सांस ले रहा है, पशु ने खाना पीना छोड़ दिया है, या या कहीं से यदि आप अपने पशु को दूसरे स्थान से लेकर के आए हैं उसकी वजह से पशु स्ट्रेस में आ गया है, या किसी भी तरह का वेदर चेंज हो गया है, तो उस स्थिति में आप इस डोजली फोर्ट का उपयोग कर सकते हैं। यदि आप ट्रीटमेंट भी यदि अपने पशुओं का करवा रहे हैं जो कोई भी इंजेक्टेबल है या अदर कोई ट्रीटमेंट दे रहे हैं या कोई अदर पाउडर लिक्विड यदि आप अपने पशु को पानी के साथ पिला रहे हैं तो भी आप इसका सपोर्ट थेरेपी के तौर पर उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि इस डोजली फोर्ट का कोई भी साइड इफेक्ट आपके पशु में देखने को नहीं मिलेगा, बट आपके पशु में बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो, नॉन हो, छोटे से सभी तरह के पशु में आप इस डोजली फोर्ट का उपयोग कर सकते हैं। तो आप गर्मियों में यदि पशु की भूख नहीं बढ़ रही है, खाना पीना नहीं कर रहा है, सुस्त है, दूध नहीं बढ़ रहा है, तो उस स्थिति में आप इस डोजली फोर्ट को ज़रूर अपने पशुओं को पिलाएँ। ये आप अपने पशुओं को 50 एम एल, जो बड़े पशु हैं 50 एम एल सुबह, 50 एम एल शाम, यानी 50 एम एल सुबह दे दिया, 50 एम एल शाम, किसी में भी मिला करके दे सकते हैं। यदि आपके पशु को वैसे डायरेक्ट ओरली भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यदि पानी के साथ पिला रहे हैं तो उसके साथ भी घोल करके दे सकते हैं, या कोई भी बाण दाना मिश्रण यदि पशु खा रहा है नॉर्मल तो उस स्थिति में मिला करके दे सकते हैं, कोई भी नुकसान नहीं करेगा। सबसे बेस्ट रिजल्ट मिलेगा यदि पशु में जो गर्मी लू की चपेट में यदि आपके पशु आ गए। यदि आप लू गर्मी की चपेट में यदि आप अपने पशुओं को जिस प्रकार से बहुत इस तरह के कोई आयरन टॉनिक दे रहे हैं, जो मैंने बताया कि पानी के साथ आप नमक ज़रूर ऐड करके दें या अदर कोई आंवला दे रहे हैं, वह भी बहुत अच्छा रिजल्ट है, इसका भी उपयोग करें तो और भी अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। सेब भी आपके पशु में रहेगी, नुकसान किसी तरह का नहीं करेगा। अब देखो क्या होता है कि इस स्थिति में आपके पशुओं का जो लू गर्मी की चपेट में आ गया है, ज़्यादातर जो पशुओं का टेम्परेचर हाई रहता है, तो उस स्थिति में टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए आपको कुछ इस तरह की जो टेबलेट व बोलस का उपयोग पशुओं में करवाना है। तो उस स्थिति में आप जो पशुओं के लिए जो बोलस आती है एनपीसी, जिसके अंदर साल्ट है निमूसलाइड, पैरासीटामोल एंड क्लोरोचोक्सिन जोन आती है, इसका उपयोग आप अपने पशु में कर सकते हैं। एनपीसी बोलस का जो इस तरह की ये बोलस आती है, यानी एनपीसी बोलस का भी आप अपने पशु में उपयोग कर सकते हैं। निमुस जो बहुत ज़्यादा लू गर्मी की चपेट में आ गई हैं तो इन बोलस की जो बड़े पशु हैं, गाय भैंस हैं, उनमें दो बोलस सुबह, दो बोलस शाम, यानी दो बोलस सुबह, दो बोलस शाम लगातार तीन दिन देना है आप अपने पशु में। लेकिन यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है, प्रेगनेंसी स्टेज में है, तो उस स्थिति में आपको एनपीसी बोलस ज़्यादा उपयोग नहीं करवानी है, कम उपयोग करानी है। उसमें आप जो पैरासीटामोल, ओनली पैरासीटामोल की जो बोलस आती हैं उसका उपयोग करा सकते हैं। वह दो बोलस सुबह, दो बोलस शाम, लगातार चार से पाँच दिन इस साल्ट की बोलस आप अपने पशु में उपयोग कराएं। यदि आप अपने पशुओं का टेम्परेचर को कंट्रोल करना चाहते हैं, टेम्परेचर को नॉर्मल करना चाहते हैं पशु में, तो ये आप उसमें साथ में उपयोग कराएंगे तो सबसे बेस्ट और बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। देना कैसे है, किसी में भी दे सकते हैं, पानी में भी घोल करके दे सकते हैं या अदर किसी चीज़ के साथ मिला करके भी आप अपने पशुओं को ये बोलस खिला सकते हैं, या इस मिलोक्सिकेम एंड पैरासीटामोल का भी उपयोग कर सकते हैं, वह भी बोलस अच्छी है, उसका भी उपयोग कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपके पशु में करती नहीं है। वह भी इसी तरह की बोलस आती है, सेम टू सेम एक ही बोलस है, उनका भी आप उपयोग चाहे किसी भी तरह के पशु में कराएं।
लेकिन इनके साथ साथ आप अपने पशु की एनर्जी को बूस्ट करने के लिए कुछ इस तरह का लिक्विड आप अपने पशु में उपयोग कराना होगा, क्योंकि इसमें पशु ने खाना भी छोड़ दिया और जैसे पानी पीना भी छोड़ दिया है और पशुओं के जैसे दूध देने वाले पशुओं में दूध की मात्रा भी कम हो गई है, साथ साथ में पशु में ब्लड के अंदर पानी ग्लूकोज का लेवल है वह भी डाउन हो चुका है। तो उस स्थिति में आपको एनर्जी बूस्ट टॉनिक उस स्थिति में पशुओं को दें, सबसे बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। तो इसके लिए आप जो ये गुलका बूस्ट आती है, जो आपको दिख रही है गुलका बूस्ट नेचुरल की, ये आप अपने पशुओं में उपयोग कराएं, बहुत अच्छा रिजल्ट लेना है तो ये गुलका बूस्ट आप अपने पशु में उपयोग दें, जो बिल्कुल भी पशु ने खाना पीना छोड़ दिया तो ये 200 ml, यानी कहने का मतलब है कि 200 ml पर डे लगातार पाँच दिन कंटिन्यूटी दें, दस दिन भी आप उपयोग कर सकते हैं, कोई भी नुकसान नहीं करेगी। जैसे दिन में आपने गुलका बूस्ट दे दी 200 ml और शाम के समय आपने जो ये डोजरी फोर्ट है 100 ml आप अपने पशु को पिला दिया, और जो ये बोलस है, जो ये दो दो बोलस आप इसके साथ भी गुलका बूस्ट के साथ दे सकते हैं और दो बोलस आप जो डोजरी है उसके साथ दे सकते हैं। इस तरह से ये ट्रीटमेंट आप अपने पशु में घर बैठे भी कर सकते हैं। गुलका बूस्ट से आप अपने पशु में भूख बढ़ेगी, पशु की एनर्जी बूस्ट होगी, साथ में ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ेगा, पशु डिहाइड्रेशन का शिकार नहीं होगा और पशु में किसी भी तरह की और अदर दिक्कत है वह भी देखने को नहीं मिलेगी, और जो लू गर्मी की चपेट में आ गए उसे भी कंट्रोल करेगा, क्योंकि इसकी वजह से पशु की बहुत ही ज़्यादा एनर्जी डाउन हो जाती है। तो एनर्जी को बूस्ट करने का ये काम गुलका बूस्ट करती है। तो ये तीन चीज़ देकर के आप अपने पशु में बिना इंजेक्शन के द्वारा भी पशु को ठीक कर सकते हैं। यदि पशु में इस तरह की स्थिति है, बहुत हाई टेम्परेचर है, इंजेक्टेबल यदि आप इंजेक्शन लगवा रहे हैं तो भी आप उनके साथ भी आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर साथ में यदि आप ये देंगे तो और भी जल्दी आपका पशु जल्दी रिकवरी लेगा, आप कोई नुकसान नहीं करेगा। तो ये वीडियो जितना हो सकता है शेयर करें, इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।